इस वीडियो में बात करेंगे Kotak Mahindra Bank का जो सेविंग अकाउंट होता है वो किस तरह से ओपन किया जाता है। अगर आपको नहीं पता दोस्तों, Kotak Mahindra Bank में पैसा रखने पर आपको सेवन परसेंट का पर एनम के हिसाब से आपको इंटरेस्ट रेट मिलता है, जो कि बहुत अच्छा है। तो इसमें आप अगर अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो आपको गूगल पर आकर Kotak Mahindra saving bank account open लिखना है और इसकी वेबसाइट कुछ इस तरह से आ जाएगी। अब यहाँ पर आपको कुछ फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी है, जैसे कि आपका नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और पिन कोड। आपको यह सब भरने के बाद ओपन नाउ पर क्लिक करना है। अगर आपने पहले कभी ओपन किया है या फिर आपने फॉर्म छोड़ दिया था तो आपको यहाँ पर रिज्यूम एप्लीकेशन पर क्लिक करके अपने एप्लीकेशन को दोबारा से फिल कर सकते हैं। तो चलिए इसकी पूरी जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। अब जैसे ही आप उस फॉर्मेलिटीज़ को पूरी करेंगे तो मेन काम होता है दोस्तों यहाँ पर शुरू, जहाँ से आपको अपना मोबाइल नंबर, एक वैलिड ईमेल आईडी और एक पिन कोड की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर आपको ये तीनों चीज़ भरने के बाद ऑप्शन मिलेगा नीचे की ओर ओपन नाउ का। यहाँ पर ओपन नाउ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने इस तरह का एक इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर आपसे पूछेगा कि आपका पैन कार्ड नंबर क्या है और आपका आधार नंबर क्या है। ये दोनों चीज़ आपको यहाँ पर फिल कर लेनी है। इनको फिल करने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा आपको टिक का, तो आपको ये टिक क्लिक करना है, इस तरह से टिक करना है और आपको इनकी कंडीशन को अलाउ करना है। अब यहाँ पर आप जैसे ही आधार कार्ड का ओटीपी सेंड करेंगे तो एक सिक्स डिजिट का ओटीपी आपके पास आता है, जो कि आपका यहाँ पर फिल किया जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना पैन कार्ड की ज़रूरत होती है, जैसे कि आपको बताया है पैन कार्ड नंबर फिल करने के बाद प्रोसीड का ऑप्शन भी आ जाता है। आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपकी कुछ डिटेल यहाँ पर दिखाई जाती हैं, जैसे कि आपका नाम और आपका जेंडर। अब यहाँ से आपसे पूछेगा कि आप क्या काम करते हैं, आप किस तरह के ऑक्यूपेशन है आपकी, तो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपकी इनकम सोर्स क्या है और आप कितना कमाते हैं साल का। ये सब भरने के बाद अब ऑप्शन आएगा आपको क्या आपकी शादी हो चुकी है। अगर आप अनमेरिड हैं, मैरिड हैं तो आपको इस कॉलम में दिखाना होगा। इसके बाद आपके पिता का नाम क्या है, नीचे आएंगे तो आपके मदर का नाम और इसके बाद कंफर्म करेंगे। अब यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करके आपको नेक्स्ट करना है। अब जैसे नेक्स्ट करेंगे तो अब आपको यहाँ पर अपना एड्रेस दिखाना होगा कि आप कहाँ पर रहते हैं। सबसे पहले आप अपना फ्लैट या हाउस नंबर डाल सकते हैं। इसके बाद लाइन टू में आप अपना address, post office, near by या फिर इस तरह से आपको यह फिल करना है। इसके बाद ऑप्शन आएगा आपका लैंडमार्क का और पिन कोड का। ये सारी चीज़ें आप अपने पैन कार्ड, आधार कार्ड के बैक साइड में देख सकते हैं। और इसको फिल करने के बाद आपको प्रोसीड का ऑप्शन मिलेगा, प्रोसीड पर क्लिक करेंगे।
अब यहाँ पर एक ऑप्शन आपको और मिलेगा दोस्तों, अगर आप अपने अकाउंट में कोई नॉमिनी रखना चाहते हैं तो आप ऐड नॉमिनी पर क्लिक करेंगे और यहाँ से अपना कोई भी नॉमिनी ऐड कर सकते हैं। जब भी कोई आप बैंक अकाउंट खोलें तो अपना नॉमिनी ऐड करना बिल्कुल मत भूलिएगा। यहाँ पर ऐड नॉमिनी पर क्लिक करके अपना ऐड नॉमिनी ज़रूर भर लीजिएगा। इससे क्या है कि आपका जो पैसा है वो सेफ रहेगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। यहाँ पर आपको कुछ फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी होती हैं, तो यहाँ पर सिलेक्ट ऑल लिखा हुआ है तो सबको आपको इन पर टिक करके इन्हें कंप्लीट कर लेना है। ये सारी कंडीशन पूरी करने के बाद दोबारा से आपको प्रोसीड करना है। ये सारी चीज़ आपको फिल करना बहुत ही ज़रूरी होता है। अब यहाँ पर आप देखेंगे जैसे ही उनको फिल कर देते हैं तो अब यहाँ पर आपको सिक्स डिजिट का एक एम पिन बनाना होगा। इसके बाद आपको री इंटर एम पिन बनाना होगा, यानी कि जो आप ऊपर की ओर पिन लगा रहे हैं सेम टू सेम आपको नीचे भी आपको फिल करना होगा। इसके बाद आपको कंफर्म एम पिन पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने आ चुका है एम पिन सेट, यानी कि जो हम एम पिन बना रहे थे वो सक्सेसफुली सेट हो चुका है। इसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। अब यहाँ पर आपका वर्चुअल अकाउंट ओपन हो चुका है दोस्तों, और इसके बाद आपके सामने एक वर्चुअल यानी कि कार्ड भी आ चुका है। अब आप इसे फ़ोन पे, गूगल पे या अमेजोन जो भी यूज करना चाहते हैं ऑनलाइन तरीके से, ये एक वर्चुअल तरीके से काम करता है। आप इसे चाहते हैं ऑनलाइन यूज करना तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, आपको ये अलाउ करना होगा। इसके बाद ये आपका वर्चुअल कार्ड है जो काम करना शुरू हो जाता है। अगर आप चाहते हैं इसे अपने घर पर मंगाना, यानी कि फिजिकली कार्ड आपके पास आए, तो इसके लिए आपको एक केवाईसी करनी होती है। तो यहाँ पर आपको कंप्लीट केवाईसी करनी होती है। अब कंप्लीट केवाईसी किस तरह से करेंगे तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर प्रोसीड टू कंप्लीट केवाईसी करनी होती है। इसके लिए आपको वीडियो कॉल करनी होगी। तो वर्ड यहाँ पर कंप्लीट केवाईसी के लिए वीडियो कॉल करना ज़रूरी होता है दोस्तों। अब यहाँ पर वीडियो कॉल करने के लिए आपको चाहिए कि आपका पैन कार्ड आपके पास ओरिजिनल हो, एक आपको प्रोफाइल पिक्चर यानी कि जो लगानी है सेल्फी के द्वारा आपको लगाना है, और एक आपको सिग्नेचर लगाना है जो कि एक वाइट पेपर पर, प्लेन पेपर होना चाहिए, वाइट पेपर, उस पर आपको एक सेल्फ यानी कि सिग्नेचर करके दिखाने होंगे। इसके बाद आपको जब भी नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको इसका कुछ कंडीशन दिखाई देता है कि आपकी जो लोकेशन है वो ऑन होनी चाहिए, जिससे कि ये पता लगा सके कि आप कहाँ से इस केवाईसी को कर रहे हैं। केवाईसी करने के लिए आपको यहाँ पर अपना पैन कार्ड है वो अपलोड करने होते हैं। इसके बाद आपको सेल्फी अपलोड करनी होती है और एक सिग्नेचर अपलोड करना होता है। तो यहाँ पर आपका अकाउंट ओपन हो चुका है सक्सेसफुली। अब आपका जो फिजिकली डेबिट कार्ड है वो आपके एड्रेस पर सेंड कर दिया जाएगा।